नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Sarathi में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम Sumit Kumar और हम शाम को यहाँ पर रोज जुड़ते हैं art and culture को पढ़ने के लिए। दोपहर में दो बजे हम यहाँ पर हिस्ट्री पढ़ते हैं। मेरे साथ ही दो बजे का सेशन होता है हिस्ट्री का और छः बजे का सेशन होता है art and culture का। दोस्तों आप हैं मेरे साथ PCS Sarathi में और जैसा कि आप जानते हैं PCS Saarthi जो है ये StudyIQ का ही एक initiative है। StudyIQ के चैनल को आप अच्छे से जानते हैं, आपने फॉलो भी किया होगा, बहुत सारी वीडियोस भी देखी होंगी, लेकिन ये है PCS Sarathi और PCS Sarathi बना है खास आपकी पीसीएस के जो एग्जाम्स होते हैं उसकी तैयारी करवाने के लिए। आपके पीसीएस के जितने भी एग्जाम्स होते हैं, फिर चाहे वो किसी भी स्टेट का हो, आपको सबकी यहाँ पर तैयारी कराई जाएगी। जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सब यहाँ पर उनका ध्यान रखा जाएगा। तो उसमें कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जैसे history, economy, polity, art and culture and geography. ये सारे सब्जेक्ट्स सभी जो पीसीएस के एग्जाम हैं, जितने भी स्टेट्स हैं, चाहे उड़ीसा हो, महाराष्ट्र हो, गुजरात हो, मध्य प्रदेश हो, ये सब में कॉमन है और ऑल इंडिया लेवल पर इनके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसको हम ऑल इंडिया जीके भी कहते हैं। तो ये जितने भी सब्जेक्ट्स हैं आप इनकी गाइडेंस इस चैनल पे आपको मिलेगी। स्टेट स्पेसिफिक जितने सब्जेक्ट्स हैं उनकी गाइडेंस भी मिलेगी। फिलहाल मेरे साथ ऑल इंडिया लेवल जो जनरल स्टडीज आती है ऑल इंडिया लेवल, उसकी जो गाइडेंस है उसमें मेरे साथ आप पढ़ रहे हैं हिस्ट्री, ठीक है। कितने बजे सेशन का नाम याद रखिए, दो बजे, ठीक है। और छः बजे आप मेरे साथ पढ़ते हैं art and culture. तो सेशन शुरू हो चुका है, सभी लोग जुड़िए सेशन से, सेशन को शेयर करिए ताकि आपके दोस्तों को पता चले कि सेशन शुरू हो चुका है। Good evening Praful Kumar ji, Shilpa Kumari ji good evening, Shraddha Gupta ji, Preeti Arun Singh, Rashmita Pradhan ji good evening. और मैंने आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दी है, मैंने आपसे वादा किया था, कल भी बोला था, लेकिन आज मैं दोबारा कहता हूं कि पीडीएफ मैं इस सेशन की भी सेशन कंप्लीट होते ही मैं आपको इसकी पीडीएफ भेज दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, आप पीडीएफ से रिवीजन कर सकते हैं। और उसके बाद मैं अगर आपको बताऊं तो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके टेलीग्राम चैनल है हमारा, उसको सबसे पहले ज्वाइन करिए। टेलीग्राम चैनल है PCS Sarathi के नाम से, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। Good evening Aradhya ji, knowledge home, नमस्ते, बिल्कुल नमस्ते। और सब लोग अलग अलग स्टेट से यहाँ पर आ चुके हैं, सेशन को शुरू करते हैं, ठीक है दोस्तों। हम ऑलरेडी पिछले चैप्टर में, पिछले सेशन में अपने पढ़ चुके थे जो mauryan art था, mauryan art and architecture, उसको हम पढ़ चुके हैं। और अब इस सेशन में हम पढ़ेंगे पोस्ट मौर्यन जो art एंड आर्किटेक्चर था, पोस्ट मौर्यन समय का जितना भी कला और संस्कृति थी उसको यहाँ पर पढ़ेंगे। यह है लेक्चर नंबर फाइव। चलिए दोस्तों, ठीक है, तो पोस्ट मौर्यन समय में जितना भी art एंड आर्किटेक्चर था उसको आज पढ़ेंगे यहाँ पर। और पोस्ट मौर्यन समय जो था, आप समझ सकते हैं, जो था सेकेंड सेंचुरी बीसी, ठीक है दोस्तों, यानी मौर्यन समय जो था वो एक बीसी तक था लगभग। उसके बाद फिर मौर्यन जो डायनेस्टी थी, मौर्यन जो साम्राज्य था, उसके बाद कोई भी बड़ा साम्राज्य इंडिया में, भारत में नहीं बना। कई सारे छोटे छोटे साम्राज्य, कई सारे साम्राज्य बने थे जो कभी थोड़े बड़े भी हुए, बड़े थोड़े बड़े एरिया पर उन्होंने शासन भी किया, लेकिन वो इतने लंबे समय तक नहीं टिक पाए जितने कि मौर्य और उसके बाद जैसे गुप्ता काल में साम्राज्य टिके थे। ठीक है दोस्तों, तो मौर्यन टाइम के बाद आप देखेंगे हमें इंडो ग्रीक देखने को मिलते हैं, इंडो ग्रीक्स का साम्राज्य, हमें स्काइथियंस का साम्राज्य देखने को मिलता है, स्काइथियंस जिनको शाकाज कहते हैं, हमें पार्थियंस का देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, और हमें जो कुषाण हैं, जो कुषान्स हैं जिसमें राजा कनिष्क थे, हमें उनका शासन देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, राजा कनिष्क जो थे उनका शासन देखने को मिलता है। तो हम जब बात करते हैं कि जब भी हम बात करते हैं पोस्ट मौर्यन समय की, तो अब आप बात रख, ध्यान रखें, एक चीज़ का और ध्यान रखें कि जब भी पोस्ट मौर्यन समय की बात करते हैं तो जब भी बात होती है तो ये इंडिया का हिस्सा है। ठीक है दोस्तों, ये इंडिया है, ये इंडिया का जो पेनिनसुलर प्रायद्वीपीय पार्ट है, इंडिया का जो पेनिनसुलर पार्ट है, प्रायद्वीपीय पार्ट, आप देखेंगे जब मौर्यन साम्राज्य शासन कर रहा था, जब मौर्यन साम्राज्य अपनी पावर में था, तब यहाँ पर आप देखेंगे पूरे एरिया पे इंडिया के, अगर सिर्फ अगर डीप साउथ को छोड़ दें, अगर डीप साउथ को छोड़ दें तो पूरे तो पूरे भारत पर मौर्यन साम्राज्य था। लेकिन जैसे ही हम बात करते हैं कि मौर्यन साम्राज्य खत्म हुआ, उसके बाद कई सारे साम्राज्य सामने आए, जिसमें से साउथ में हमें देखने को मिलता है, साउथ में हमें यहाँ पर देखने को मिलता है सातवाहनास देखने को मिलते हैं। सातवाहनास जो थे वो साउथ में हमें देखने को मिलते हैं। ये जो रीजन है दक्कन का, या फिर आप बोल दें जो विंध्या हमारी पर्वतीय श्रृंखला है विंध्याचल, उसके बाद का जो क्षेत्र है उसमें हमें देखने को मिलते हैं सातवाहनास। और उसके बाद हमें सातवाहनास के बाद कौन मिलते हैं? वाकाटकास। वाकाटकास किसके साथ थे? वाकाटकास गुप्ता काल में इनके साथ थे। तो हम बात करते हैं मौर्यन समय के, जो मौर्यन समय था उसके बाद की। तो मौर्यंस के बाद जब मौर्यन साम्राज्य पूरे भारत में था और जब वो टूटा, उसके बाद जो साउथ का ये पार्ट है इसमें आए थे सातवाहनास साम्राज्य। ठीक है दोस्तों, तो इस चीज को याद रखिएगा कि मौर्यन साम्राज्य जब बिखरा तो नॉर्थ में हमें देखने को मिलता है काफी सारे साम्राज्य हमें देखने को मिलते हैं नॉर्थ में। नॉर्थ भारत की, नॉर्थ इंडिया की बात किया तो शुंगास देखने को मिलते हैं, कानवाज वहां पर आए, ठीक है, कुषाण वहां पर आए, शाकाज आए, जैसे मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। ठीक है, नॉर्थ में हमें ये देखने को मिलते हैं ये सारे साम्राज्य। और जो साउथ यानी कि जो दक्षिण भारत का हिस्सा था उसमें हमें देखने को मिलते हैं सातवाहनाज हमें देखने को मिलते हैं, इक्ष्वाकु, अभिराज और वाकाटकाज। वाकाटकाज गुप्ताज के साथ चल रहे थे। जब भी गुप्ताज की बात होएगी तो समझ लीजिएगा कि गुप्ताज के साथ उनके समय में वाकाटकाज उनके साथ चल रहे थे। ठीक है दोस्तों, चलिए, और ठीक है दोस्तों, तो डीप साउथ की अगर बात की जाए, जब मौर्यन साम्राज्य अपनी पीक पर था तो उसने लगभग पूरे भारत को दक्कन का जो पार्ट था, दक्कन यानी कि जो पेनिनसुलर पार्ट था, यहाँ पर अगर देखेंगे ये ये दक्कन का जो पार्ट है पेनिनसुलर पार्ट के यहाँ पर, यहाँ तक मौर्यन साम्राज्य था। लेकिन जो डीप साउथ है, डीप साउथ जिसे बोलते हैं, वहां पर मौर्यन साम्राज्य नहीं था। वहां पर कौन थे मौर्यन साम्राज्य के साथ? जब मौर्याज थे, ठीक है, पूरे भारत में, तो डीप साउथ में कौन था? डीप साउथ में थे चेराज थे, चोलाज थे, चोला, चेरा और पांड्या। ठीक है दोस्तों, तो मैंने बहुत ही कम और आसान शब्दों में आपको यहां पर समझाने की कोशिश की है कि जब मौर्यन साम्राज्य वहां पर जब एक जो राजनीतिक एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड था, जब भारत पर राज कर रहे थे मौर्यन साम्राज्य, तो उस समय पूरे भारत में कौन कौन से जो शासन व्यवस्थाएं थी, कौन कौन से साम्राज्य थे वो चल रहे थे। मैंने यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की है ताकि इस चैप्टर को समझने में आपको कठिनाई ना हो और एक आपका छोटा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, छोटा सा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव आपको समझ आ जाए। चलिए, तो एक छोटा सा मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया, नॉर्थ में कौन था, साउथ में कौन था और दक्कन में कौन था, तो आप समझ चुके हैं। चलिए, तो पोस्ट मौर्यन, ठीक है, पोस्ट मौर्यन समय में इतने सारे साम्राज्य एक साथ चल रहे थे, कोई बहुत बड़ा साम्राज्य ऐसा नहीं था जो पूरे भारत को यूनाइट कर सके, पूरे भारत को इंटीग्रेट कर सके। तो इसीलिए हम जो मौर्यन काल के समय का काल है उसको पढ़ते हैं पोस्ट मौर्यन काल के नाम से। तो पोस्ट मौर्यन काल के नाम से जब पढ़ते हैं तो याद रखेंगे नॉर्थ और साउथ में कौन कौन से साम्राज्य चल रहे थे। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं हम कि जो हमारा जो जो धर्म की दृष्टि से अगर देखें तो वहां पर ब्राह्मणिकल जो सेक्ट था उसका यहाँ पर जन्म, दोबारा उसका उत्थान हुआ, दोबारा उसने पावर पावर ग्रहण करी, दोबारा ब्राह्मणिकल सेक्ट जो था दोबारा से प्रचलित हुआ। यानी कि हमें ये देखने को मिलता है कि जो मौर्यन का समय था, जो मौर्यन साम्राज्य था, मौर्यन साम्राज्य में आप देखेंगे कि बुद्धिज्म बहुत ज्यादा पॉपुलर हो गया था। मौर्यन साम्राज्य में बुद्धिज्म बहुत ज्यादा पॉपुलर हो गया था। और मुझे बताइए कौन से वो राजा थे, कौन से वो मौर्यन शासक थे जिनका जिन्होंने जैनिज्म धर्म को अपना लिया था? बताइए मुझे, कमेंट बॉक्स में बताइए कौन से वो शासक थे। क्या आपने कभी सुना है कि कोई ऐसा मौर्यन शासक भी था जिसने जैन धर्म को अपना लिया था? ठीक है, चलिए बताइए मुझे। देखिए, बुद्धिज्म जो बुद्धिज्म जिन, जिन्होंने अपनाया था वो तो बहुत फेमस है, आप सब जानते हैं कि राजा अशोका जो थे उन्होंने कलिंगा युद्ध के बाद बुद्धिज्म को अपना लिया था। लेकिन आप मुझे बताइए कौन से ऐसे शासक थे मौर्यन साम्राज्य के बहुत फेमस हैं जिन्होंने जैनिज्म धर्म को अपना लिया था? ठीक है दोस्तों, आप मुझे बताइए, मैं आगे बढ़ता हूं, इसका आंसर मैं आपको पढ़ाते पढ़ाते बीच में बताऊंगा।
चलिए, तो अब क्या होता है, यहाँ पर हमने देखा कि मौर्यन साम्राज्य में बुद्धिज्म फेमस था। फिर उसके बाद मौर्यन साम्राज्य के बाद हमने देखा कि ब्राह्मणिकल जो मान्यताएं थी और जो ब्राह्मणिकल जो कल्चर था वो ज़्यादा फेमस होने लगा और उसको राजाओं के राजाओं का पेट्रोनेज यानी राजाओं का समर्थन प्राप्त होने लगा। अब यहाँ पे देखते हैं कि आर्किटेक्चर में क्षेत्र में क्या हुआ। तो रॉक कट केव्स जो थी, हमने देखा था पिछली क्लास अगर आपको याद होगी तो रॉक कट जो आर्किटेक्चर था यानी कि जो केव्स थी, गुफाएं थी, पहले इंसान नेचुरल जो प्राकृतिक रूप से बनी गुफाएं थी इंसान उसमें रहता था, ठीक है। मौर्यन साम्राज्य में क्या हुआ, मौर्यन साम्राज्य में जो गुफाएं थी उनको काट कर हाथों से, छैनी हथौड़े से और भी कई तकनीकों से इंसान ने अपने लिए रहने के लिए बनाया। यानी कि जो आर्किटेक्चर था वो कैसा हुआ, केव्स के अंदर कुछ ऐसे स्ट्रक्चर बनाए गए जिनमें इंसान रहने लगा। चलिए, तो रॉक कट आर्किटेक्चर हमें देखने को मिला और ये खास पर्पस के लिए इस्तेमाल होते थे। कहां पर? मौर्यन समय में इसकी शुरुआत हुई थी। मौर्यन समय में रॉक कट आर्किटेक्चर की शुरुआत हुई थी। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, नागार्जुनी जो केव थी वो किस शासक, किस मौर्यन शासक ने नागार्जुनी और बराबर केव्स बनाई थी? क्योंकि नागार्जुनी और बराबर केव्स वो पहली केव्स थी जो किसी मौर्यन शासक ने बनवाई थी और वो रॉक कट आर्किटेक्चर के उदाहरण के तौर पर मौर्यन शासनकाल में जो बना था उसके उदाहरण के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। जी बिल्कुल, ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ पर बताता हूं कि आपको कि चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य वो शासक थे, वो मौर्यन शासक थे जिन्होंने जैन धर्म को अपना लिया था। ठीक है दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य वो शासक थे जिन्होंने जैन धर्म को अपना लिया था। और इतना ही नहीं दोस्तों, इन्होंने जैन धर्म को अपनाने के बाद ये एक जैन साधु भी बन गए थे, ये एक जैन साधु बन गए थे और इन्होंने अपनी जो अंतिम समय था, अपने जीवन के जो अंतिम समय थे, इन्होंने उसको एक जैन साधु के रूप में बिताए और इनकी कर्नाटका में जाकर इन्होंने अपने प्राण त्यागे। आपने सुना होगा श्रवणा बेलागोला, ठीक है, श्रवणा बेलागोला ये कहाँ पर है? ये है कर्नाटका में, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर अपने जीवन के आखिरी समय में चंद्रगुप्त मौर्य चले गए थे, जो एक जैन साधु बन चुके थे और वहां पर जाकर उन्होंने अपने प्राण त्यागे, ठीक है। तो रॉक कट आर्किटेक्चर की जो शुरुआत हुई थी मौर्यन काल में, वो अशोका के अशोका के जो पोते थे, जो अशोका के पौत्र थे राजा दशरथ, उन्होंने शुरू करा था। काफ़ी लोगों ने इसका सही जवाब दिया है, मैं देख रहा हूं कुछ लोगों ने इसमें अशोका भी लिखा है। जी नहीं, वो अशोका ने शुरू नहीं करा था रॉक कट आर्किटेक्चर। नागार्जुनी और बराबर केव्स बनवाई थी अशोका के जो पोते थे राजा दशरथ ने। और इन केव्स को, इन गुफाओं को बनवाकर उन्होंने किनको दान में दी थी? आजीविका जो साधु थे। कौन से साधु? जो आजीविका साधु थे, आजीविका साधु थे उनको दान में दी थी। आजीविका साधु जो थे, जो आजीविका फिलॉसफी है, जो आजीविका दर्शन है, आजीविका मान्यता है, उसके संस्थापक, उसके फाउंडर किसने स्थापना की थी बताइए, उनका नाम बताइए। कल मैं क्लास में बता चुका हूं, कल मैं क्लास में बता चुका हूं कि आजीविका जो सेक्ट था उसके फाउंडर जिसने जिन्होंने आजीविका सेक्ट की स्थापना की थी उनका नाम कमेंट बॉक्स में बताइए। तो रॉक कट आर्किटेक्चर जो था वो यहाँ पर वापस कंटिन्यू रहा, ठीक है। पोस्ट मौर्यन समय में भी रॉक कट आर्किटेक्चर चलता रहा और स्कल्पचर जो आर्किटेक्चर था पोस्ट मौर्यन समय में ये काफ़ी अच्छी मात्रा में और ज़्यादा फलता फूलता रहा और अपने क्लाइमेक्स यानी अपने सबसे अच्छे समय और चरम काल में पहुंच गया, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं कि रॉक कट आर्किटेक्चर जो था उसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। चलिए, तो यहाँ पे जो रॉक कट आर्किटेक्चर जो था वो दो तरीके से वो प्रचलित हुआ। जब हम देखते हैं मौर्यन समय के रॉक कट आर्किटेक्चर को देखते हैं, मौर्यन समय के जो राजा दशरथ ने बनवाए थे नागार्जुनी केव्स, जब मौर्यन समय में रॉक कट आर्किटेक्चर चालू हुआ तो आपको याद होगा लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि वहां पर शुरुआत हुई किसकी, विहाराज की, ठीक है। विहाराज बनने की शुरुआत हुई, यानी विहार बनाए जाते थे। विहार यानी विहार क्या, विहार यानी जो जो आजीविका साधु थे, जो बुद्धिस्ट साधु थे, उनके ठहरने की और रुकने की जगह जो होती थी उसकी व्यवस्था जहां करनी होती थी, उसका अरेंजमेंट जहां करना होता था, उसको बोलते थे विहार, ठीक है दोस्तों। क्योंकि जो साधु लोग होते थे ये पूरे देश में भ्रमण करते रहते थे, घूमते रहते थे, लेकिन जब बारिश का मौसम होता था, जब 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 मौसम अच्छा नहीं होता था, जब घूमने लायक नहीं होता था, एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करने लायक नहीं होता था मौसम, तो साधु लोग एक जगह पर कहीं पे थोड़े कुछ समय के लिए रुकते थे, तो विहार जो है इसीलिए बनाए जाते थे। तो आप देख सकते हैं जब शुरुआत हुई थी मौर्यन समय में विहार बनाए जाते थे, मौर्यन समय में विहार बनाए जाते थे, लेकिन पोस्ट मौर्यन समय में आपको देखने को मिलेगा कि विहार के साथ साथ चैत्यस भी बनाने लग गए। चैत्य विहार के साथ साथ अब जो गुफाएं थी उनके अंदर चैत्य भी बनाने लग गए, जहां पर जो एक तरह से प्रेयर करने यानी पूजा करने का स्थल होता था, जहां पर हम देखते हैं कि साधु लोग पूजा भी करते थे, ठीक है। तो हमें देखने को मिलता है कि मौर्यन समय में सिर्फ और सिर्फ विहार बनाए जाते थे, विहार बनाए जाते थे, ठीक है, और चैत्य नहीं बनाए जाते थे। मौर्यन समय में चैत्य नहीं बनाए जाते थे। चैत्य बनाने की शुरुआत कहां पर हुई? चैत्य बनाने की शुरुआत हुई मौर्यन समय के बाद, यानी कि पोस्ट मौर्यन समय में प्रेयर हॉल, ठीक है। चलिए, ये एक एग्जाम्पल है पोस्ट मौर्यन, पोस्ट मौर्यन चैत्य का, ठीक है। पोस्ट मौर्यन चैत्य का ये एक एग्जाम्पल है जिसको हम कार्ले चैत्य हॉल भी कहते हैं। ये जो हॉल है ये कौन सी डायनेस्टी के समय, कौन से शासनकाल में, किस शासनकाल में, कौन से साम्राज्य के शासनकाल में बना था? तो ये बना था पोस्ट मौर्यन शासनकाल ही होगा, जाहिर सी बात है। कोई एक ऐसा शासनकाल होगा जो पोस्ट मौर्यन यानी मौर्य के बाद होगा, और वो था सात वाहना, ठीक है। सात वाहन जो सात वाहन जो थे उनके शासनकाल में ये कार्ले चैत्य जो था हॉल, प्रेयर हॉल, ये बनाया गया। चलिए दूसरा हम देखते हैं कि पोस्ट मौर्यन समय का ही एक और एग्जाम्पल जो है रॉक कट आर्किटेक्चर का, वो है एलोरा के जो विहाराज थे, एलोरा के जो विहार थे वो यहाँ पर बनाए गए थे साधुओं के लिए, ठीक है दोस्तों। और कार्ले चैत्य की जो खास बात है वो है कि ये बना गुफा में है, ठीक है दोस्तों, ये बना गुफा में है, पत्थरों से बना है, चट्टानों को तराश कर, चट्टानों को काट कर इसे बनाया गया है, ठीक है दोस्तों। अवनीश यादव जी, चैत्य और विहार में मैं डिफरेंस बता चुका हूं, एक बार मैं फिर से बता देता हूं कि चैत्य और विहार का में जो डिफरेंस होता है वो होता है कि जो विहार होते हैं, विहार बनाए जाते हैं साधुओं के लिए, जो मंक्स होते थे, ठीक है, जो जो बुद्ध और जैन साधु या फिर कोई अन्य कोई अन्य धर्म के साधु होते थे, उनके ठहरने की, उनके रुकने की जगह होती थी, उनके ठहरने की जगह होती थी। जो विहार होते थे, विहार उनके ठहरने की जगह होती थी। साधु लोग घूमते रहते थे, लेकिन जब मौसम ऐसा हो जाए कि घूम नहीं सकते, बाहर निकल नहीं सकते, तो ठहरने के लिए विहार बनाए जाते थे, विहार होते थे। और जो चैत्य होते थे वो होते थे एक तरह से प्रेयर हॉल, या फिर आप बोल दीजिए जहां पर पूजा अर्चना की जाए, ठीक है दोस्तों। तो अब आप समझ सकते हैं, एक बड़ी ही कॉमन सेंस इस बात को कहती है कि विहार रुकने की जगह है, ठहरने की जगह है, चैत्य पूजा करने की या फिर प्रेयर करने की जगह है। अब आप जरा कॉमन सेंस लगाएंगे हम थोड़ी सी और ये सोचेंगे कि रुकने की जगह जहां पर लोग रुकेंगे वो नंबर में ज़्यादा होंगी, ठीक है दोस्तों, वो नंबर में ज़्यादा होंगी। लेकिन अगर बात की जाए जो चैत्य की, वो एक ऐसी जगह होगी जहां पर बहुत सारे लोग इकट्ठे होंगे, मिलेंगे और वहां पर वो पूजा अर्चना और प्रेयर करेंगे, ठीक है। तो अब ये इससे कॉमन सेंस क्या कहती है, इससे हमें ये पता चलता है कि रुकने की जगह हमेशा नंबर में ज़्यादा होगी और चैत्य जो है वो हमेशा कम होंगे, ठीक है दोस्तों, चैत्य जो होंगे वो हमेशा कम होंगे। चलिए ठीक है दोस्तों, तो हम यहाँ पर बात करते हैं कि अब ये इस मैंने ये बात आपको क्यों बताई, क्योंकि अब देखिए जो अजंता केव है, अजंता केव, अजंता केव के अंदर उनतीस गुफाएं हैं, ठीक है। अजंता जो के, केव है, अजंता के अंदर टोटल उनतीस गुफाएं हैं, ठीक है। उनतीस गुफाओं में से यहां पर हमें देखने को मिलता है पच्चीस में आपको मिलेंगे क्या, विहाराज, विहार, पच्चीस गुफाओं में मिलेंगे विहार और चार गुफाओं में मिलेंगे चैत्य।
तो हमेशा इसको याद रखिएगा 25 प्लस 4। कैसे, मैंने अब आपको कंफ्यूजन भी नहीं होगी, 25 प्लस 4 में आपको कंफ्यूजन भी नहीं होगी। 25 नंबर में ज्यादा कौन सी जगह होगी, वो जगह जहां पर लोग ठहरेंगे, जहां लोग रुकेंगे, विश्राम करेंगे, और जहां पर लोग इकट्ठा होके कोई पूजा अर्चना करेंगे, प्रेयर करेंगे, प्रार्थना करेंगे, ठीक है। बुद्धिज्म में आप देखिए तो चैत्य में यहाँ पर लोग मिलके प्रार्थना करते थे, प्रेयर करेंगे, बुद्ध, गौतम बुद्ध को याद करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे तो रुकने की जगह हमेशा ज़्यादा होगी। जहाँ पर भी कहीं ठहरने जाते हैं तो कमरे हमेशा ज़्यादा होते हैं, रुकने के स्थल, रुकने के कमरे ज़्यादा होते हैं, लेकिन कहीं पे जहाँ गैदरिंग होती है वो हमेशा नंबर में कम होगी। तो हमेशा याद रखेंगे कि जो ज़्यादा है वो रुकने की जगह यानी विहार होंगे, ठीक है, विहार, और चैत्य हमेशा कम होंगे। या फिर आप ऐसे रख सकते हैं सी एच चार से चैत्य, ठीक है, चैत्य अगर हम हिंदी में लिखेंगे चैत्य, चैत्य चार से चैत्य, तो हमें याद रहेगा कि चार से चैत्य यानी चैत्य चार और विहार पच्चीस, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो हमने देख लिया पोस्ट मौर्यन समय में यहाँ पे एलोरा की गुफा और अजंता की गुफा में। जो अजंता की गुफा थी, जो अजंता की गुफा है, ये एक जैसे घोड़ा होता है, घोड़े की नाल आपने अगर देखी होगी जो घोड़े के पैर में लगती है, जिसको बोलते हैं हम इंग्लिश में हॉर्स शू। तो हॉर्स शू के आकार में ये गुफा बनी है, आपको महाराष्ट्र में मिलेगी अजंता की गुफाएं, और ये हॉर्स शू के शेप में बनी हुई है। उसी तरह से एलोरा की गुफाएं भी आपको महाराष्ट्र के औरंगाबाद में मिलेंगी, ठीक है दोस्तों। और हम बात करते हैं, अगर बात करें कि जो गुफाएं ये बनी है ये आपको देखने को मिलेगी लगभग 200 बीसी से आपको 400 एडी तक, 200 बीसी से 400 एडी तक ये गुफाएं बनाई गई थी। और जो ये एलोरा गुफाएं हैं ये आपको देखने को मिलेगा लगभग 800 एडी से 1000 एडी या फिर 700 एडी से 1000 एडी का जो समय था उस समय इन गुफाओं को बनाया गया था, ठीक है दोस्तों। जो जब भी अजंता गुफाओं की बात होगी तो सातवाहना आपको याद आने चाहिए, क्योंकि सातवाहना जो शासक थे, सातवाहना जो शासक थे उनके समय में, ठीक है दोस्तों, जो सातवाहना शासक थे उनके समय में अजंता गुफाओं को बनाया गया था। यानी कि सातवाहना शासकों ने अजंता गुफाओं के जो उसका बनाने का कार्यक्रम था उसको समर्थन पूरा दिया था। और एलोरा गुफाओं की बात करें तो कौन से शासनकाल की आपको याद हो आनी चाहिए, इसमें हम बात करेंगे राष्ट्रकूटाज की, ठीक है दोस्तों, राष्ट्रकूटाज की।
मैं ज़्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जा रहा हूं दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर हिस्ट्री में चला गया तो फिर आपको इसका कोई अंत नहीं है, ये लेक्चर पाँच घंटे का चार घंटे का हो जाएगा, क्योंकि हमें इसके लिए हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव को हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा। तो art and Culture की ये क्लास है और हम art and Culture की नज़र से ही इसको पढ़ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। और ठीक है, मैं देखता हूँ, मैंने अभी क्वेश्चन पूछा था थोड़ी देर पहले कि जो आजीविका सेक्ट है उसकी स्थापना किन्होंने की थी, तो उसका नाम है मक्काली गोसला। यहाँ पे कमेंट बॉक्स में काफी लोग नाम लिख रहे हैं, वो ठीक है बिल्कुल। गोसाला मस्की पुत्रा भी उनको कहते हैं और ये भी बिल्कुल सही जवाब है। तो मक्काली गोसला जो ठीक है वो प्राकृत या फिर पाली में उनका नाम होगा, लेकिन जो मस्की पुत्रा गोसला है वो शायद हिंदी में उनका नाम है। आप एक बार इसको कंफर्म कर लीजिएगा। बाकी मक्काली गोसला से याद रखेंगे तो वो भी बिल्कुल सही है, ठीक है दोस्तों। राष्ट्रकूटास के समय पे एलोरा गुफाएं बनाई गई थी और सातवाहनाज के समय पे अजंता गुफाएं बनाई गई थी। इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे जब हम हिस्ट्री में राष्ट्रकूटास और उनके आर्किटेक्चर को पढ़ेंगे, या फिर जब हम सातवाहनाज के आर्किटेक्चर को पढ़ेंगे हिस्ट्री में। चलिए, उदयगिरी और खंडागिरी केव हम यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों। पोस्ट मौर्यन में एक केव आर्किटेक्चर में हम इनका ध्यान रखेंगे। जब भी पोस्ट मौर्यन केव आर्किटेक्चर की बात होगी तो अजंता में कार्ले चैत्य सातवाहना का एग्जाम्पल देना है और एलोरा के विहारास का एग्जाम्पल देना है, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो यानी कि पोस्ट मौर्यन में हमें रॉक कट आर्किटेक्चर में अजंता, एलोरा प्लस उसके बाद उदयगिरी और खंडागिरी कहाँ पे मिलेंगी आपको? ये ये मिलेंगी आपको भुवनेश्वर ओडिशा में, ठीक है। कहाँ मिलेंगी? भुवेश भुवनेश्वर ओडिशा में। किस राजा के शासनकाल में बनी थी ये? खारवेला जो राजा थे फर्स्ट और सेकंड सेंचुरी बीसी, वहां पर आपको देखने को मिलेगी ये गुफाएं बनी हुई थी। और जो खारवेला राजा थे वो कौन से साम्राज्य से संबंध रखते थे? वो कलिंगा शासनकाल, जो कलिंगा साम्राज्य था उससे वो संबंध रखते थे, ठीक है दोस्तों। चलिए, यहां पर आपको मैन मेड और नेचुरल केव्स दोनों ही प्रकार की केव्स आपको यहां पर दिखेंगी। और आप देखेंगे अगर जब अशोका जब अशोका की जब अशोका का युद्ध हुआ था, जब अशोका का युद्ध हुआ था किसके साथ हुआ था? कलिंगा जो राजा थे, कलिंगा राजा के साथ अशोका का युद्ध हुआ था। और आप देखेंगे कि कलिंगा जो शासन था, जो कलिंगा साम्राज्य था, वहां के राजा कौन से धर्म को ज्यादा बढ़ावा या प्रचार प्रसार करते थे? वो जैन धर्म का प्रचार प्रसार करते थे। तो आप देखेंगे उन्होंने रहने की जगहें भी किनके लिए बनाई थी? ज्यादातर जैन मंक्स के लिए, यानी कि जैन साधुओं के लिए। और जो उदयगिरी खंडागिरी है ये आपको देखने को मिलेगा किनके लिए बनाई गई थी? जैन साधुओं के लिए। तो आपको ऐसे याद रखना है कि जो कलिंगा के शासनकाल के जो लोग थे, जो राजा थे, वो कौन से धर्म को समर्थन करते थे? वो कमर करते थे जैन धर्म को, ठीक है दोस्तों। जैन धर्म का वो समर्थन करते थे। तो उन्होंने जो गुफाएं बनाई उदयगिरी और खंडागिरी, वो किसके लिए बनाई? जैन धर्म के लिए। उसी तरह से अगर हम देखेंगे, अगर आप सातवाहना के समय में जाएंगे तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा जब अजंता गुफाएं बनी थी तो ये ज्यादातर ज्यादातर ये गुफाएं जो थी ये बुद्धिस्ट ये यहाँ पर आपको बुद्धिज्म मिलेगा, ज़्यादातर गुफाओं में बुद्धिज्म से रिलेटेड चीज़ें मिलेंगी, बुद्धिज्म जो धर्म है उससे रिलेटेड यहाँ पर चीज़ें मिलेंगी। और जो एलोरा की गुफाएं हैं इसमें आपको हिंदू, जैन और बुद्धिस्ट, यहाँ पर आपको तीनों ही धर्म मिलेंगे जो एलोरा की गुफाएं हैं। चलिए, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपको बता दिया कि एलोरा की गुफाओं में तीनों धर्म से संबंधित आर्किटेक्चर मिलता है। वहीं जो हमारा अजंता की गुफाएं हैं उसमें ज़्यादातर हमें बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर देखने को मिलता है। अब मुझे कमेंट बॉक्स में एक क्वेश्चन का जवाब दीजिए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपने सुना होगा। इसके लिए किसी भी इतिहास को या आर्किटेक्चर को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे लोग इस सवाल का जवाब ऐसे ही दे सकते हैं। जो कैलाशनाथ टेम्पल है, जो कैलाशनाथ टेम्पल है बहुत फेमस टेम्पल है दोस्तों, बहुत प्यारा, बहुत ही सुंदर टेम्पल है, पूरा रॉक कट करके बनाया गया है। और आप हैरान रह जाएंगे कि इतना बड़ा मंदिर सिर्फ रॉक को काटकर, एक सिंगल चट्टान को काटकर इतना बड़ा मंदिर बना दिया, आप आप हैरान हो जाएंगे बहुत ज़्यादा। तो कैलाशनाथ टेम्पल जो है बहुत ही सुंदर टेम्पल है। मुझे बताइए ये अजंता की गुफाओं में है या फिर एलोरा की गुफाओं में है या फिर नागार्जुनी में है या फिर बराबर में है, कौन सी गुफाओं में है कैलाशनाथ टेम्पल? ठीक है दोस्तों, कैलाशनाथ टेम्पल कौन सी गुफाओं में है बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। ठीक है दोस्तों, तो 18 केव्स आपको मिलेंगी उदयगिरी में, ठीक है। और ठीक है, चलिए दोस्तों, 18 केव्स आपको उदयगिरी में मिलेगी और 15 आपको खंडागिरी में मिलेंगी। देखिए ये है उदयगिरी और खंडागिरी की जो गुफाएं हैं उनकी ये फोटो है। और यहाँ पर आपको जो इंस्क्रिप्शन मिलेगा उसका आपको यहाँ नाम रखना है याद, हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन आपको मिलते हैं कहाँ पर, उदयगिरी और खंडागिरी में। वो कभी-कभी आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि हाथी गुम्फा जो इंस्क्रिप्शन है वो कौन से साम्राज्य से रिलेटेड है, कौन से साम्राज्य की बात करते हैं हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन। तो आपको याद रखना है कि हाथी गुम्फा जो इंस्क्रिप्शन है वो बात करता है कलिंगा साम्राज्य की। ठीक है, हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन बात करता है कलिंगा साम्राज्य की। चलिए, और हम यहाँ पे देखते हैं कि क्या बताता है ये मिलिट्री जो कैंपेन, जो राजा द्वारा किए गए युद्ध थे उनकी बात करता है। और ये किसके बात बारे बात करता है, किंग खारवेला, यानी जो खारवेला राजा थे, जो कलिंगा साम्राज्य के राजा थे, उनकी ये बात करता है। ठीक है दोस्तों, चलिए, और रानी गुम्फा इंस्क्रिप्शन भी आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर, उदयगिरी में देखने को मिलेगा, उदयगिरी की गुफाओं में देखने को मिलेगा। चलिए, तो यहाँ हमने देख लिया है कि रॉक कट आर्किटेक्चर में हमने देखे कि अजंता पढ़ा, एलोरा पढ़ा और हमने पढ़ा हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन, जिसमें हमने किसकी बात करी, उदयगिरी और खंडागिरी की। तो ये एग्जाम्पल हमें पोस्ट मौर्यन के हमेशा याद रखने हैं, कौन कौन से, एक अजंता, एक एलोरा और एक उदयगिरी और खंडागिरी हमें याद रखना है। चलिए दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं, अभी जो मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे कि जो कैलाशनाथ टेम्पल है वो है एलोरा की गुफाओं में मौजूद है, केव नंबर केव नंबर 16 में। ठीक है दोस्तों, केव नंबर 16 में, केव नंबर जो 16 है एलोरा की गुफा में, केव नंबर जो 16 है उसके अंदर हमें देखने को मिलता है। बहुत ही प्यारा टेम्पल है, बहुत ही सुंदर मंदिर है कैलाशनाथ टेम्पल। चलिए अब यहाँ पर बढ़ते हैं आगे और देखते हैं जो स्तूपास थे उनकी क्या पोजीशन थी, स्तूपास में क्या डेवलपमेंट हुए, क्योंकि हम जानते हैं कि जो स्तूप थे, हमने स्तूप के बारे में हम क्या जानते हैं, हमने क्या पढ़ा है वो आपको बताते हैं। पहले स्तूप जो है वो वैदिक काल से ही प्रचलित थे, वैदिक काल से ही प्रचलित थे। स्तूप जो है वो अशोका ने बनवाए थे, बाद में कितने, चौरासी हजार स्तूप बनवाए थे। ठीक है, और प्रचलित अशोका के समय पे हुए थे, जो बुद्धिज्म के समय पे जो जब बुद्ध जब बुद्ध ने महापरिनिर्वाण लिया, यानी कि बुद्ध ने जब अपना शरीर त्यागा, गौतम बुद्ध ने, उसके बाद उनके बाद नौ स्तूप बनाए गए थे। ठीक है, तो पहले से भी वैदिक काल में भी स्तूप बनते थे, लेकिन जो प्रचलित हुए वो बुद्धिज्म और अशोका के समय में प्रचलित हुए। स्तूप का पूरा आर्किटेक्चर हम डिटेल में लास्ट क्लास में इसको कवर कर चुके हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए तो अब यहाँ बात करते हैं कि जो यहाँ पर बात करते हैं हम कि जो वुड और ब्रिक थे वो यहाँ पर स्टोन की जगह, स्टोन जो था वो वुड वुड और ब्रिक यानी कि ईंटों की जगह यूज होने लगा। ठीक है, स्टोन का यहाँ पे यूज बढ़ गया स्तूप बनाने में। उसके बाद हमने देखा कि जो तोरण थे, आपने देखा होगा जब स्तूप का हम कोई गेटवे देखते हैं तो ऐसे करके स्तूप का गेट होता था, स्तूप का जो गेट होता था ऐसे करके, उसमें आप देखेंगे इसमें हेलेनिस्टिक हेलेनिस्टिक आपको फीचर्स मिलने लग गए, फीचर्स मिलने लग गए। कौन से फीचर्स? Hellenistic feature. आपको पोस्ट मौर्यन समय में स्तूपों में क्या बदलाव आए? एक तो वहां पर पत्थर यानी कि स्टोन का इस्तेमाल बढ़ गया, और दूसरा जो गेट होता है, ठीक है, जो तोरण होता है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तोरणों में आपको हेलेनिस्टिक फीचर देखने को मिल गए। और हेलेनिस्टिक फीचर का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि ग्रीक जो इन्फ्लुएंस है, जो ग्रीक आर्किटेक्चर है, उससे प्रभावित होने वाली चीजें, यानी ग्रीक आर्किटेक्चर का प्रभाव आपको यहां पर देखने को मिलने लग गया पोस्ट मौर्यन समय में। और इसका एग्जाम्पल है भरहुत स्तूपा। जो भरहुत का स्तूपा है मध्य प्रदेश में, ये हमें देखने को मिलता है। कब का है ये? पोस्ट मौर्यन स्तूपा है। ठीक है, मौर्यन स्तूपा का एक एग्जाम्पल दीजिए मुझे अभी कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कौन सा ऐसा स्तूप है जो मौर्यन काल में बना था। बहुत फेमस एक स्तूप है जो मौर्यन काल में बना था और आपको वो बिल्कुल याद होना चाहिए क्योंकि मौर्यन काल का स्तूप आपको याद होगा। उसके बाद आप एक एग्जाम्पल याद कर लेंगे पोस्ट मौर्यन काल का। और फिर उसके बाद हम आगे जब बढ़ेंगे तो हम देखेंगे गुप्ता काल में भी स्तूप बनते थे और गुप्ता काल का भी हम एग्जाम्पल याद करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मुझे बताइए कि मौर्यन काल में कौन सा ऐसा स्तूप था जो बहुत फेमस है और जो एक मौर्यन, बहुत फेमस मौर्यन शासक ने बनवाया था। ठीक है दोस्तों, तो आप देखेंगे यहाँ पर ये है भरहुत स्तूपा, ये है भरहुत स्तूपा और ये एक पोस्ट मौर्यन पोस्ट मौर्यन स्तूप है। कौन सा पोस्ट मौर्यन स्तूप है? भरहुत स्तूपा। आप इसको देखेंगे ये कहीं कहीं आपको एक बहुत फेमस स्तूप की याद दिलाएगा, बहुत फेमस स्तूप की याद दिलाएगा। जी बिल्कुल, सांची का जो स्तूप है, सांची के स्तूप की याद दिलाएगा। और सांची का जो स्तूप है ये एक मौर्यन स्तूपा है, ये एक मौर्यन स्तूप है, राजा अशोक ने बनवाया था। ठीक है, राजा अशोका ने ये बनवाया था, सांची स्तूपा राजा अशोका ने बनवाया था। और लगभग उसके जैसा ही देखने को मिलता है कि भरहुत स्तूपा भी उसके जैसा ही थोड़ा थोड़ा हमें मिलता जुलता काफी लगता है। ठीक है दोस्तों, अब आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, मैं जिस चीज पे हाथ लगाऊंगा मुझे बताइए ये जो ये जो है, एक ये और एक ये दो, ये जो स्क्वायर है, एक सर्कल मैंने किया है सर्कल, तो आप मुझे बताइए इस सर्कल को क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में। और ये जो मैंने रेक्टेंगुलर यहाँ बनाया है, ठीक है दोस्तों, ये जो मैंने रेक्टेंगुलर बनाया है इस शेप को क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में बताइए। Circle is equal to, circle is equal to what और square, square is equal to what, comment box में बताइए इनके क्या नाम होंगे। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया तोरण। ठीक है दोस्तों, ये हो गया मेढ़ी, ये हो गया मेढ़ी, और हम देखेंगे कि मेढ़ी और ये हो गया अंडा, ये हो गया अंडा, और यहां बीच में जो ये रास्ता बना होगा चलने का, मेढ़ी और अंडा के बीच में यहां पर आपको देखने को मिलेगा, इसे हम बोलेंगे प्रदक्षिणा पाथ। ठीक है दोस्तों, प्रदक्षिणा पाथ। मुझे बताइए circle is equal to what और square is equal to what, ऐसे जवाब दीजिए कमेंट बॉक्स में। Circle is equal to this and square is equal to this. इसे क्या कहेंगे और इसे क्या कहेंगे? ये जो डंडा है यहां पर छड़ी है, इसको बोलेंगे हम यस्ती। क्या बोलते हैं? ये जो यहां पर छड़ी है यहां पे, इसको बोलते हैं हम यस्ती। आप मुझे बताइए स्क्वायर और सर्कल को हम क्या कहते हैं। ठीक है दोस्तों, जी बिल्कुल नहीं, स्क्वायर अबेकस नहीं है, वो आता है जब हम पिलर पढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, जब हम पिलर पढ़ते हैं तो यहां पर पिलर में आप देखेंगे यहां पर एक ऐसे कैपिटल होगा, ये शाफ्ट है पिलर में, पिलर में शाफ्ट है, कैपिटल है, उसके यहां पर अबेकस होगा, अबेकस के ऊपर यहां पर आपको मिलेगा एनिमल। ये तो है हमारा पिलर। अब आप मुझे बताइए इस स्क्वायर का क्या नाम है और इस सर्कल का क्या नाम है जो मैंने बनाया है।
जी बिल्कुल जवाब आने लगे हैं और सही जवाब आ रहे हैं, बच्चे काफ़ी अटेंटिवली पढ़ रहे हैं, क्लास को फॉलो कर रहे हैं। स्क्वायर ये जो है, ये जो आर्किटेक्चर है ये स्क्वायर है, इसको बोलेंगे हम हर्मिका। क्या बोलेंगे? हर्मिका। और जो ये सर्कल मैंने यहां बनाया है इसको बोलेंगे छत्री या छत्रा, जो मर्जी आप कहें, छत्रा और हर्मिका। ठीक है दोस्तों, तो स्क्वायर यानी कि हर्मिका और सर्कल यानी कि छत्रा, तो हम इसको याद रखेंगे। पोस्ट मौर्यन स्तूप का एग्जाम्पल भरहुत स्तूप को पोस्ट मौर्यन स्तूप हम यहाँ पर याद रखेंगे। अब स्कल्पचर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ही ज़्यादा पोस्ट मौर्यन समय में जो स्कल्पचर्स हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और पोस्ट मौर्यन समय में हमने तीन तरह के स्कूल यानी कि तीन ऐसे रीजन देखे, तीन school of art. School of art, school of art का मतलब क्या है कि हमने ऐसे क्षेत्र देखे, ठीक है, या फिर ऐसे हमने क्षेत्र देखे, हमने ऐसे क्षेत्र देखे जहां पर तीन अलग अलग तरह के आर्ट, स्कल्पचर की जो आर्ट थी वो पैदा हुई। ठीक है दोस्तों, स्कल्पचर की जो आर्ट थी तीन अलग अलग क्षेत्र में तीन अलग अलग तरह की स्कल्पचर की आर्ट हमें देखने को मिलती है, जिनको हम कहते हैं तीन स्कूल ऑफ आर्ट। ठीक है दोस्तों, थ्री स्कूल ऑफ आर्ट। यहाँ पे देखते हैं कौन कौन सी, एक हुई गंधार में, ठीक है, आप देखेंगे इंडिया के नॉर्थ वेस्ट में अगर जाएंगे आप, इंडिया का ये भारत का नक्शा है, यहाँ पर देखेंगे नॉर्थ वेस्ट में तो यहाँ आपको मिलेगा गंधार। तो गंधार में एक स्कूल पैदा हुआ, एक मथुरा में पनपा और एक अमरावती में। ठीक है दोस्तों, अमरा अमरावती में कहाँ पे, यानी कि साउथ जो रीजन है इंडिया का वहां पर, ठीक है, मथुरा उत्तर प्रदेश में। तो ये तीन अलग अलग जो स्कूल ऑफ आर्ट थे ये हमें देखने को मिलता है कब, पोस्ट मौर्यन समय में। जो गंधार स्कूल ऑफ आर्ट था वो 50 बीसी से 500 एडी के बीच में हमें देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, 50 बीसी से 500 एडी के बीच में देखने को हमें मिलता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि इंडिया के वेस्टर्न फ्रंटियर्स, देखिए इंडिया के वेस्ट डायरेक्शन में ही है, यहाँ पे इंडिया की वेस्ट डायरेक्शन होगी, तो इंडिया की वेस्टर्न डायरेक्शन में हमें देखने को मिलता है कौन से रीजन में, जो पंजाब का रीजन है, ये देखिए ये पूरा पंजाब का रीजन है। ठीक है, मॉडर्न डे पेशावर पाकिस्तान को भी कवर करता है और अफगानिस्तान को, यानी एक बहुत बड़े क्षेत्र में इंडिया के जो आ, इंडिया का जो पश्चिम रीजन है, इंडिया के जो पश्चिम दिशा है, उसमें एक बहुत बड़े क्षेत्र में हमें देखने को मिलता है कि गंधार स्कूल ऑफ आर्ट वहां पर पनपा और पैदा हुआ। ठीक है, और यहाँ पर देखने को मिलेगा कि ग्रीक और रोमन स्कल्पचर और इनका इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा। ये मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, जब मौर्यन साम्राज्य चल रहा था जब मौर्यन साम्राज्य चल रहा था तो उसके बाद यहाँ पर कई सारे इन्वेजन हुए ग्रीक लोगों के, ग्रीक लोगों के कई सारे इन्वेजन हुए। और यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो रीजन है वेस्टर्न रीजन, यहाँ पर इंडो ग्रीक साम्राज्य स्थापित हुए। ठीक है, मौर्यन साम्राज्य के बाद यहाँ पर इंडो ग्रीक साम्राज्य स्थापित हुए। चलिए, तो यहाँ पर इंडो ग्रीक साम्राज्य स्थापित हुए मौर्यन समय के बाद। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा मौर्यन समय के बाद जब इंडो ग्रीक इंडो ग्रीक जो साम्राज्य आए, उन्होंने यहाँ पर इस रीजन में कौन सा इन्फ्लुएंस दिया, ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस, जो कि हमें बाकी काफी और अलग आर्ट्स में भी देखने को मिलता है। क्योंकि ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस था, इसीलिए हम देखते हैं कि यहाँ पर आप देखेंगे तोरण में भी हेलेनिस्टिक यानी कि ग्रीक इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है। रीजन मैंने बता दिया क्यों, क्योंकि मौर्याज के बाद इस रीजन में इंडो ग्रीक्स का शासन स्थापित हुआ। ठीक है दोस्तों, समझ पा रहे हैं आप मेरी सारी बातें, आप मेरी सारी एक्सप्लेनेशन को समझ पा रहे हैं तो बिल्कुल मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। मैं मैं जानना चाहता हूं कि क्या आप मेरी सारी बातें समझ पा रहे हैं, जो भी मैं पढ़ा रहा हूं, जितनी चीज़ें भी एक्सप्लेन कर रहा हूं, क्या आप इन सभी चीज़ों को समझ पा रहे हैं? ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। ये सब हम डिटेल में पढ़ेंगे, कौन से साम्राज्य आए और कितने समय में आए, कब कब रहे, हम सब इनको डिटेल में हिस्ट्री में पढ़ेंगे। आप देखिए कुछ ही समय में हिस्ट्री में हम मौर्यन साम्राज्य की तरफ बढ़ेंगे, उसके बाद पोस्ट मौर्यन जब पढ़ेंगे तो बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत मज़ेदार लेक्चर वो सब होंगे। तो यहाँ पर देखते हैं गंधार स्कूल जो था, वहाँ पर शुरुआत में ब्लूइश ग्रे सैंडस्टोन, पहले ऐसा नीले रंग का, इसको शिस्ट भी कहते हैं, ठीक है, इसको शिस्ट भी कहते हैं। ये एक तरह का पत्थर होता है जो ब्लू और ग्रेश सैंडस्टोन टाइप से होता है, ये हमें देखने को मिलता है। उसके बाद इसी में गंधार स्कूल में जो बाद का समय था उसमें हमें मड और स्टको के मड और स्टको के मिट्टी से जो बनी हुई चीज़ों के हमें यहाँ पर स्कल्पचर्स देखने को मिलते हैं। आप इनकी फोटो देख सकते हैं, यहाँ पर महात्मा गौतम बुद्ध हैं और इनकी ये ब्लूइश ग्रे सैंडस्टोन यानी जिसको शिस्ट भी कहते हैं, उससे उनकी एक मूर्ति यहाँ पर बनी हुई है जो कि गंधार आर्ट से जुड़ी हुई है। तो ब्लूइश ग्रे और शिस्ट कहाँ मिलेगा? गंधार आर्ट में। मड एंड स्टको कहाँ मिलेगा? गंधार आर्ट में। ठीक है दोस्तों, चलिए तो अब यहाँ पे देखते हैं जो इमेजेस थी बुद्ध की और बोधिसत्व की, बोधिसत्वास जो थे उनकी जो इमेज थी और महात्मा बुद्ध की जो इमेज थी वो ग्रीक और रोमन जो भगवान होते थे उनके जैसे फीचर्स इनमें दिखने लगे। जो भी मूर्तियां बनती थी महात्मा बुद्ध की और जो बोधिसत्व होते थे, बोधिसत्व होते थे ठीक है, बोधिसत्व जो होते थे, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा बाद में कि बोधिसत्व क्या होते थे, वरना ये पूरा लेक्चर हिस्ट्री का लेक्चर बन जाएगा। फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि ऐसे लोग जिन जिनके अंदर जमीन पर रहते हुए, इस जीवन में रहते हुए बुद्ध जैसी क्वालिटीज आने लग जाती थी, जो कि बुद्ध के मार्ग पर चलने लग जाते थे, बुद्ध जैसे बताए रास्ते पर काफी महान व्यक्ति लोग बन जाते थे वो, तो उनको जिनको ज्ञान की प्राप्ति हो जाती थी उनको हम कहते थे बोधिसत्व। ठीक है दोस्तों, उनको हम बुद्ध नहीं कहते थे, लेकिन बोधिसत्व उनको हम कहते थे। ठीक है, जो बुद्ध जैसा हो गया हो। ठीक है, चलिए, और बाकी लोगों को भी वो धरती पर मदद कर रहा हो वैसा बनने के लिए। चलिए, तो हम यहां पर बात कर रहे हैं गंधारा आर्ट की, और यहां पर हम देखते हैं कि बुद्ध के साथ किन की मूर्तियां होती थी, बोधिसत्व की। बोधिसत्व मैंने बहुत शॉर्ट में एक्सप्लेन कर दिया है, अब आपको समस्या नहीं होगी समझने में, क्योंकि हम आगे एग्जाम्पल देखेंगे। दो नाम आएंगे, एक पद्मपानी और एक, ठीक है, और एक वज्रपानी। वज्रपानी, ये दो भी कौन थे? ये बोधिसत्व थे। इनकी जो इमेज है, इनकी मूर्ति है, जो इनके स्कल्पचर हैं, वो बनाए जाते हैं किनके साथ? बोधि महात्मा बुद्ध के साथ उनके स्कल्पचर बनाए जाते हैं। तो ये कौन है? ये हैं बोधिसत्व। ठीक है दोस्तों, चलिए, तो हम देखने को मिलते हैं जो ग्रीक स्कूल था आर्क आर्किटेक्चर का, उसके अंदर बुद्ध के अंदर और बोधिसत्व की जो मूर्तियां थी उसमें ग्रीक और रोमन जो इन्फ्लुएंस है, जो प्रभाव है, वो हमें साफ साफ देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखते हैं मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट जो था, जो मथुरा के क्षेत्र में पना पनपा, वहां पर उसकी क्या खासियत है, क्या फीचर्स हैं। तो ये कहाँ पे? यमुना नदी के किनारे बना। कब? First and third century BC में, यानी पहली और से तीसरी शताब्दी के बीच में ये यहाँ पर बना। कहाँ पर? यमुना नदी के किनारे। और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर तीनों रिलीजन के आपको यहाँ पर स्कल्पचर, मूर्तियां देखने को मिलेगी। जो जो हमारा यहाँ पर गंधार स्कूल था, यहाँ पर आपको मेनली बुद्धिस्ट स्कल्पचर्स मिलेंगे। कौन से? बुद्धिस्ट स्कल्पचर मिलेंगे। लेकिन जब आप बात करेंगे मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट की, तो आपको याद रखना होगा कि यहाँ पर तीनों धर्मों के, जैनिज्म, बुद्धिज्म और हिंदुइज्म के, यहाँ पर आपको तीनों तरह की चीजें, तीनों तरह के आपको स्कल्पचर्स, मूर्तियां देखने को मिलेंगी। और ये जो स्कूल था ये सिंबोलिज्म में ज़्यादा बिलीव करता था, सिंबल के माध्यम से ये इमेजों को दर्शाता था। जैसे शिवा को यहाँ पर लिंगा के रूप में दिखाया है, मुख लिंगा के रूप में। आप जानते हैं हम शिवलिंग की पूजा करते हैं, तो शिवलिंग की जब बात होती है, शिवलिंग का मतलब होता है कि वो प्रतीक है किसका? वो प्रतीक है शिव जी का। ठीक है, भगवान शिव का प्रतीक है शिवलिंग। तो यहाँ पर प्रतीकों के रूप से जो दर्शाया जाने लगा भगवानों को, वो हम देखते हैं कि कहाँ मिलता है हमें उसका प्रभाव, हमें मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट में हमें देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, चलिए तो यहाँ पर बात करते हैं हालो जो था, एक हालो जो होता है बुद्ध के पीछे वो बड़ा हो गया और उसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे कुछ पैटर्न्स बनने लग गए, कुछ ज्यामितियां, कुछ ज्यामिति पैटर्न्स, आकार आकृतियां मिलने लग गई, ज्यामिति ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स, ठीक है। चलिए ठीक है, गंधार स्कूल ऑफ art में भी ये हालो होता था, लेकिन वो छोटा होता था और प्लेन होता था। हालो क्या होता है मैं बता देता हूं आपको। देखिए, किसी भी, जब भी आपने भगवान की, किसी भी भगवान की नहीं भी भगवान की आपने फोटो या मूर्ति देखी होंगी, जब आप महात्मा बुद्ध की भी देखेंगे तो आप पाएंगे कि उनके पीछे एक गोल कलर का, गोल, एक गोल आकार का, गोल आकार का कुछ यहाँ पर कुछ आकृति बनी होती है। ये दर्शाता है, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं हालो, ठीक है। तो ये एक तरह से एनर्जीज को दर्शाता है, महान व्यक्तियों की एनर्जीज को दर्शाता है कि ये, ये बताता है कि इन लोगों के पास जागृति है, इन लोगों के पास ज्ञान है, ये लोग जागृत लोग हैं। तो जिन भी भगवान आप देखेंगे, भगवानों के पीछे, महान लोगों के पीछे, या फिर आप देखेंगे गौतम बुद्ध के पीछे आपको देखने को मिलेगा ये हालो। ये हालो बताता है कि ये लोग एनलाइटन हैं, ये लोग जागृत हैं, ये जागृत अवस्था में जी रहे हैं, इसीलिए हम इनको दर्शाते हैं, ठीक है। तो महान व्यक्तियों को और जागृत लोगों को दिखाने का तरीका है। तो गौतम बुद्ध के पीछे भी हालो बनता था। जो ग्रीक, जो, जो हमारा, जो ग्रीक स्कूल था, कौन सा, गंधार जो स्कूल था, उसमें भी ये होता था, लेकिन थोड़ा छोटा होता था और प्लेन होता था। लेकिन आप देखिए मथुरा स्कूल ऑफ art का हालो है, और आप देखेंगे कि इसके अंदर, आप देखेंगे कि इसके अंदर ये एक तो साइज में बड़ा है और दूसरा इसके अंदर कुछ ज्यामितियां, कुछ ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स बने हैं, कुछ ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स इसके अंदर बने हुए हैं। तो ये किसके अंदर मिलेगा आपको, ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स, बिगर हालो, ठीक है, bigger halo plus geometrical patterns, ये मिलेंगे आपको मथुरा स्कूल ऑफ art में, ठीक है दोस्तों। चलिए, और यहाँ पर बुद्ध को दर्शाया जाता है किन दो बोधिसत्व के साथ, पद्मपाणि और वज्रपाणि। इन सबको हम पढ़ेंगे आराम से, जब हम हिस्ट्री को पढ़ेंगे तो अच्छे से इनको स्टडी करेंगे। तीसरा स्कूल है अमरावती स्कूल ऑफ art. ये मिलेगा आपको इंडिया के जो साउथ रीजन है, अमरावती का जो रीजन है, वहां पर आपको देखने को मिलेगा। और आप पाएंगे कि ये कृष्णा जो रिवर है, साउथ की कृष्णा रिवर है, उसके उस नदी के किनारे बसा था, ठीक है, वहां पर ये पैदा हुआ और पनपा। उसके बाद सातवाहना जो रूलर थे, मैंने आपको क्या बताया था थोड़ी देर पहले कि जब मौर्यन साम्राज्य टूटा तो साउथ में जो एक इंपॉर्टेंट साम्राज्य पैदा हुआ वो कौन था, वो था सातवाहना साम्राज्य। तो सातवाहना साम्राज्य ने ही समर्थन दिया। साम्राज्य सातवाहना साम्राज्य के समय ही कौन सी गुफाएं बनी, अजंता की गुफाएं बनी। और सातवाहना साम्राज्य के समय ही अमरावती स्कूल जो था वो यहाँ पर देखने को मिलता है। वो यहाँ पर उसमें काफ़ी तरक्की हुई, वो फ्लरिश हुआ, वो पैदा हुआ, ठीक है। तो अमरावती स्कूल, और यहाँ पर जो बात की जाती है वो नैरेटिव art की बात की जाती है। अगर आप देखेंगे आप पहले इमेज देखिए। आप अगर ये अमरावती स्कूल ऑफ Art की इमेज देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसके अंदर कोई भी एक सिंगल इमेज नहीं है, इसके अंदर बहुत सारी फोटोज हैं, बहुत सारी मूर्तियां हैं, बहुत सारी इमेजेस हैं। देखिए जैसे एक इमेज ये रही, तो एक ऐसे लगता है जैसे कोई कहानी कहने की कोशिश की जा रही हो। तो आप जब देखेंगे अमरावती स्कूल ऑफ Art को तो आपको एक सिंगल मूर्ति यहाँ पर नहीं दिखेगी कि किसी एक खास मूर्ति बनाकर एक खास मूर्ति पर ही जोर दिया गया हो। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारी छोटी-छोटी कलाएं, आकृतियां आपको मिलेगी और जैसे कोई ये कहानी कहने की कोशिश कर रहे हो, किसी कहानी को दर्शाया गया हो। तो ये इसीलिए इसको कहा गया है नैरेटिव। नैरेटिव मतलब कहानी बताना, ठीक है दोस्तों, नैरेटिव मतलब कहानी बताना, तो कहानी कहानी बताना। तो ये नैरेटिव फॉर्म में थी, कहानी बताने जैसे फॉर्म में थी। अगर आप देखेंगे मथुरा स्कूल को तो सिंगल मूर्ति है बुद्ध की, बुद्ध की एक सिंगल प्रतिमा आपको देखने को यहाँ पर मिलेगी। उसी तरह से अगर हम बात करें जो गंधार स्कूल ऑफ Art था तो यहाँ पर भी आपको बुद्ध की सिंगल मूर्ति, सिंगल प्रतिमा आपको देखने को मिलेगी। मुझे लग रहा है जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं शायद वो सो गए हैं, <laughs> कोई कमेंट आने बंद हो गए हैं, तो आप कमेंट करते रहिए, बीच बीच में कुछ कुछ बोलते रहते हैं, कुछ कुछ चलता रहता है। अगर समझ आ रहा है तो ही यस सर ही बोल दीजिए कीजिए, मुझे पता नहीं चलता है कितने बच्चे अटेंटिव हैं। मैं आपसे फिजिकल यहाँ पर टच में नहीं हूँ तो मुझे नहीं पता चलता दोस्तों कि आप कितने अटेंटिव होकर लेक्चर को अटेंड कर रहे हैं। तो बीच बीच में कुछ नहीं तो यस सर यस सर ही कमेंट कर दिया कीजिए, मुझे पता चलता रहेगा कि बच्चे मेरी बात को सुन रहे हैं और समझ रहे हैं। <clears throat> ठीक है दोस्तों, तो अमरावती स्कूल में बात होती है किसकी? नैरेटिव Art की। अमरावती स्कूल में नैरेटिव Art की बात होती है। कमेंट आने लग गए हैं, लगता है सब नींद से जग गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल सब जगे हुए हैं इसका मतलब, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए चलिए, तो यहां पर देखते हैं कि नैरेटिव Art की बात होती है और यहां पर आपको क्या मिलेगा? त्रिभंगा पोस्चर। ज्यादातर आपको कलाकृतियों में यहां पर त्रिभंगा पोस्चर मिलेगा। त्रिभंगा पोस्चर क्या होता है? जो बॉडी में थ्री बैंड पोस्चर होता है, बॉडी में थ्री बैंड पोस्चर ये होता है, थ्री बैंड पोस्चर ये होता है बॉडी में, इसको बोलते हैं त्रिभंगा पोस्चर। ठीक है, और ये एक तरह से नृत्य में इस पोस्चर का इस्तेमाल किया जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट टेबल है जो समराइज करती है मेन जो डिफरेंसेस हैं, मेन जो पॉइंट ऑफ डिफरेंसेस हैं, ये उनको समराइज करती है। तो आप इसको देख सकते हैं रिवीजन के तौर पर कि जो गंधार स्कूल था उसके अंदर क्या था, एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस था या नहीं था। गंधार स्कूल में ग्रीक का एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस था, यहाँ पर एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस नहीं था, ये इंडिजिनसली डेवलप हुए थे। ठीक है दोस्तों, यानी कि ये जहां जिस क्षेत्र के थे उसी क्षेत्र में ये डेवलप हुए थे। इंग्रेडिएंट कौन से यूज हुए थे? गंधार में हमने पढ़ लिया है कौन से, ग्रे सैंडस्टोन और मड एंड स्टको। और जो मथुरा स्कूल ऑफ Art है उसमें आपको मिलेगा रेड सैंडस्टोन और यहां पर आपको मिलेगा व्हाइट मार्बल। फोटो एक बार फिर से दिखा देता हूं, देखिए यहां पर व्हाइट मार्बल यूज हुआ है। यहां पर अगर मथुरा की देखेंगे तो रेड सैंडस्टोन यूज हुआ है। और अगर आप गंधार की देखेंगे तो आपको कुछ ब्लू पत्थर दिखेगा जो कि ब्लू ग्रे सैंडस्टोन है, चलिए जिसको शिस्ट भी कहते हैं। उसके बाद बात करें तो मेनली बुद्धिस्ट यहाँ पर आपको मिलेंगी कलाकृतियाँ। उसके बाद यहाँ पर मथुरा स्कूल में तीनों धर्मों के आपको इन्फ्लुएंस मिलेगा। और यहाँ पर फिर देखेंगे तो मेनली बुद्धिस्ट आपको अमरावती स्कूल ऑफ Art में दिखेगा। किन किन लोगों ने इनको बढ़ावा दिया, पेट्रोनेज दिया, ठीक है, समर्थन दिया। जो हमारा बात करता है यहाँ पर गंधार स्कूल को, वो कुषाण शासक थे, उन्होंने इसको समर्थन दिया था। यहाँ पर भी कुषाण शासकों ने समर्थन दिया था क्योंकि कुषाण साम्राज्य जो था वो नॉर्थ इंडिया में था। ठीक है दोस्तों, कुषाण साम्राज्य जो था वो नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा साम्राज्य था। अगर आप बात करें मौर्यन और गुप्ता के बीच में कुषाण साम्राज्य सबसे बड़ा साम्राज्य था नॉर्थ इंडिया में। इसलिए आप देखें जो मथुरा स्कूल ऑफ Art है और जो गंधार स्कूल ऑफ Art है उसमें आपको देखिए, अगर ये इंडिया है तो नॉर्थ इंडिया में यहाँ पर गंधार और मथुरा मिलेगा। तो इन दोनों को किसने समर्थन दिया, किसने पेट्रोनाइज करा इनको, इसका पेट्रोनाइजेशन करा हमारे कुषाण शासकों ने। और मैंने फिर साउथ में बताया था सबसे बड़ा शासनकाल किसका था और सबसे बड़ा साम्राज्य सातवाहना। तो साउथ में सातवाहना जो शासक थे उन्होंने यहाँ पर समर्थन दिया। और development of area north west already बता दिया, मथुरा रीजन है और ये अमरावती रीजन है। और यहाँ पर देखिए जो बुद्ध है स्पिरिचुअल स्टेट में दिखेंगे, ठीक है, वेवी हेयर जैसे ग्रीक और रोमन जो मूर्तियां होती हैं उनमें जो ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस होता है वैसे दिखेंगे। और यहाँ पर आभूषण और ऑर्नामेंट्स कम दिखेंगे, योगिक पोजीशन आपको दिखेगी। और यहाँ पर देखेंगे बुद्धा थोड़े डिलाइटेड यानी खुश मिजाजी मूड में है, स्माइलिंग फेस है, मस्कुलरिटी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। और पद्मासन में यहाँ पर मथुरा स्कूल में बैठे हैं। यहाँ पर देखेंगे नैरेटिव Art ऑलरेडी बात कर चुके हैं, अमरावती स्कूल जो है नैरेटिव Art की बात करता है। और यहाँ पर इंडिविजुअलिटी के ऊपर सिर्फ एक सिंगल मूर्ति के ऊपर जोर नहीं दिया गया, यहाँ पर एक कहानी के रूप में बात जैसे कही जा रही हो ऐसे स्कल्पचर्स देखने को मिलेंगे। और वो कौन सी कहानी कहते हैं, वो कहते हैं जात जातका जातक टेल्स। ठीक है दोस्तों, जो जातक कहानियां होती हैं मुझे बताइए ये क्या कहती हैं। ठीक है, जातक कहानी कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या कहती हैं।
चलिए अब एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे देख लेते हैं, ग्रीक और रोमन जो Art होती है उसमें क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं कि जो बुद्धिस्ट जो आर्किटेक्चर है, बुद्धिस्ट जो स्कल्पचर है, जब जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया की बात करें वहां पे ग्रीक और रोमन, ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस था। तो ग्रीक और रोमन जो इन्फ्लुएंस था, तो ग्रीक और रोमन Art में डिफरेंशिएट कर लेते हैं। देखिए ग्रीक Art के अंदर आइडियलिस्टिक स्टाइल, आइडियलिस्टिक मतलब काफी ज्यादा बड़ा चढ़ाकर और थोड़ा कुछ ज्यादा ही अच्छा दिखाकर जो भी चीज अपनी परफेक्ट स्टेट में, आइडियल मतलब परफेक्ट स्टेट में, परफेक्ट स्टेट में चीज को दिखाया जाता है। अगर इंसान की मूर्ति बनाई गई है तो उसकी दिखाई जाएगी मस्कुलर, एकदम बॉडी फिट होगी, शेप में होगी, यंग हमेशा दिखाया जाएगा, तो वो होगी आइडियलिस्टिक। और रोमन Art जो होती है वो रियलिस्टिक नेचर की होती है, वो हमेशा रियल एक्सप्रेशंस, रियल चीजों को दिखाने में विश्वास रखती है। और यहाँ पे मस्कुलर डिपिक्शन होगा, क्यों? क्योंकि परफेक्ट बॉडी की बात हो रही है, परफेक्शन की बात हो रही है, तो बॉडी कैसी होती है, परफेक्ट बॉडी, मस्कुलर बॉडी दिखाएंगे। और यहाँ पर रियल लोग जैसे होते हैं, जैसे रियल इंसान होता है वैसा ही दिखाया जाता है। ये लोग जो ग्रीक Art है वो मार्बल का इस्तेमाल करते थे और जो रोमन Art है वो कंक्रीट का इस्तेमाल कर, करते थे। ठीक है दोस्तों, तो ये मेन पॉइंट ऑफ डिफरेंस है। आप देख सकते हैं ये है ग्रीक स्टैचू, देखिए बॉडी कितनी परफेक्ट बनाई गई है। अब पता नहीं इनकी एज कितनी होगी, लेकिन बॉडी परफेक्ट। और यहाँ पर चेहरा भी एकदम परफेक्ट बनाया गया है, यंग। लेकिन यहाँ देखिए बाल और चेहरा बिल्कुल ऐसे बनाया है जैसे कोई रियल इंसान के एक्सप्रेशन हो और कोई रियल इंसान की बात यहाँ पर होती हो। ठीक है दोस्तों, ये है बुद्ध का स्कल्पचर, बुद्ध की मूर्ति प्रतिमा गौतम बुद्ध की, जिसमें आपको देखने को मिलेंगे ग्रीक और रोमन दोनों ही इन्फ्लुएंस आपको देखने को मिलेंगे। जो हमारा गंधार स्कूल ऑफ Art था, गंधार जो स्कूल Art था, उसने क्या करा, ग्रीक और रोमन जो इन्फ्लुएंस थे दोनों को मिक्स कर दिया। आप देखिए यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे देखिए ये ग्रीक इन्फ्लुएंस है, ये रोमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। और जब आप देखेंगे तो बुद्ध के अंदर जैसे थोड़े आपको करली, थोड़े घुमावदार और थोड़े घुंघराले बाल आपको देखने को मिलेंगे, ये ग्रीक और रोमन इन्फ्लुएंस है। आप देख सकते हैं यहाँ पर घुंघराले बाल आपको देखने को मिलेंगे, थोड़े वेवी हेयर है, ये है वेवी हेयर, ठीक है। और अगर आप यहाँ देखेंगे जो बॉडी है वो आपको मस्कुलर दिखेगी, बॉडी मस्कुलर दिखेगी, यानी आइडियलिस्टिक जो फीचर्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए ग्रीक और रोमन जो इन्फ्लुएंस था कैसे वो हमारे गंधार Art में आया, ये मैंने आपको पिक्चर के माध्यम से दिखाने की कोशिश की है। तो I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। और जो जातक स्टोरीज जो जहां तक मैंने पूछा था, ये गौतम बुद्ध के पिछले जन्म की, प्रीवियस ईयर बर्थ की बात करते हैं, गौतम बुद्ध के पिछले जन्म की। ठीक है दोस्तों, गौतम बुद्ध के पिछले जन्म की यहाँ पर बात होती है जातक कथाओं में, जिसमें चिड़िया, कभी गौतम बुद्ध को चिड़िया के रूप में दिखाया जाता है, कभी तोते के रूप में दिखाया जाता है, अलग अलग तरह से गौतम बुद्ध को दर्शाया जाता है।
तो I hope दोस्तों आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, और अगर आपको लेक्चर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, मैं इसकी पीडीएफ ज़रूर आपसे शेयर कर दूंगा। और पढ़ते रहिए दोस्तों। लेक्चर थोड़ा लंबा हो जाता है और वो इसलिए हो जाता है क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ कि आपको एक एक चीज़ एक एक चीज़ एक्सप्लेन कर दूँ, क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे बच्चे यहाँ पर ऐसे होंगे, वीडियोस देख रहे होंगे जिनको काफ़ी चीज़ें ऑलरेडी आती होंगी, बहुत बेसिक चीज़ें बहुत लोगों को आती हैं, ऑलरेडी आती हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं दोस्तों जिनको बेसिक चीज़ें भी एक्सप्लेन करनी होती है, क्योंकि वो उनको इसलिए करनी होती है क्योंकि वो राइट नॉलेज चाहते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज़ों को नहीं जानते हैं या उनको कम समझ आता है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं वो चीज़ की टू द पॉइंट जानकारी लेना चाहते हैं, इसलिए एक एक चीज़ उनको एक्सप्लेन करना ज़रूरी है। और आप यकीन मानिए ज़्यादा एक्सप्लेनेशन हमेशा लाभदायक होती है, नुकसान तो आपका कभी नहीं करेगी, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं, और अगर लग रहे हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल चैनल का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है उसको ज्वाइन करिए और यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद दोस्तों।